नमस्कार, Rekha Panwar's Kitchen में आपका स्वागत है।
आज हम गेहूं के आटे का बहुत ही हेल्दी, स्पंजी और जालीदार केक बनाने वाले हैं, वो भी दो फ्लेवर में, जो कि आप सभी को बहुत ही पसंद आने वाला है और तुरंत ही आप इसे बनाने किचन में चले जाएंगे। तो वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी को शिक्षक दिवस की शुभकामनाएं, क्योंकि हर व्यक्ति किसी न किसी रूप में किसी न किसी का गुरु ज़रूर होता है। तो चलिए फिर आज इसी दिवस के उपलक्ष्य में हम केक बनाते हैं।
इसके लिए सबसे पहले हम यहाँ पर एक मिक्सी जार में आधा कप चीनी डाल देंगे और इसी के साथ हम आधा कप यहाँ पर ताज़ा दही भी ले रहे हैं और इसमें हम डाल देंगे अब आधा कप दूध। तो दूध और दही रूम टेम्परेचर का होना चाहिए। तो इन सबको एक बार मिक्सी में चला लेंगे और इसे एक बाउल में निकाल लेंगे। आप चाहे तो मिक्सी की बजाय विस्कर की हेल्प से भी इसे स्मूथ कर सकते हैं। तो अब हमने यहाँ पर ये केक टिन लिया है, इस पर हम थोड़ा सा ऑयल लगाकर इसे ग्रीस कर लेंगे और इस पर बटर पेपर लगाकर फिर से इसे ग्रीस कर लेते हैं। बटर पेपर के बजाय आप यहाँ पर मैदा या गेहूं का आटा भी छिड़क सकते हैं। तो लीजिए केक टिन तैयार है। अब आप गैस पर कोई भी एक भारी तले वाला बर्तन रख दीजिए। मैंने यहाँ पर कढ़ाई ली है, इसमें हम एक स्टैंड रख देंगे और इसे ढक देंगे और गैस ऑन करके मीडियम लो फ्लेम पर इसे प्रीहीट होने देंगे। तब तक हम दूसरी तैयारी कर लेते हैं। तो अब हम यहाँ पर एक कप गेहूं का आटा ले लेंगे। इसी के साथ हम इसमें एक चौथाई कप मिल्क पाउडर भी डाल देंगे। मिल्क पाउडर के बजाय आप यहाँ पर मलाई भी ले सकते हैं। अब हम ले रहे हैं यहाँ पर एक छोटी चम्मच बेकिंग पाउडर और इसके बाद हम इसमें डाल देंगे एक चौथाई छोटी चम्मच के करीब बेकिंग सोडा। तो बेकिंग सोडा आप बहुत ज़्यादा नहीं डालें और इन सबको हम छान लेंगे। यदि आप मिल्क पाउडर की बजाय मलाई ले रहे हैं तो आप यहाँ पर दूध की क्वांटिटी थोड़ी कम कर लीजिए। तो धीरे धीरे करके हम इन सभी को अच्छे से मिला लेंगे। तो ये देखिए सभी चीज़ों को अच्छे से मिला करके हमने इसका ये घोल तैयार कर लिया है। अब आप इसमें डाल दीजिए एक चौथाई cup refined oil. Refined oil के बजाय आप यहाँ पर बटर भी ले सकते हैं। और इसी के साथ हम इसमें एक चौथाई छोटी चम्मच के करीब वनीला एसेंस डाल रहे हैं। अगर वनीला एसेंस ना हो तो आप इसमें इलायची पाउडर भी डाल सकते हैं। फिर से इन सभी को मिक्स कर लेंगे। तो मैं यहाँ पर इलेक्ट्रिक बीटर से इन्हें मिक्स कर रही हूँ। आप चाहे तो हैंड विस्कर से भी इसे मिला सकते हैं। तो आप देखिए कुछ ही देर में घोल कितने अच्छे से फूल गया है। तो बस अब हम ज़्यादा देर नहीं करेंगे और इस घोल को दो पार्ट में डिवाइड कर लेंगे। क्योंकि इस केक को आज हम दो फ्लेवर में बनाने वाले हैं, इसलिए हमने दो भागों में बांटा है। आप चाहें तो केवल एक फ्लेवर में भी इसे बना सकते हैं। तो देखिए दोनों भागों में बांटने के बाद अब हमने यहाँ पर एक छोटा बाउल लिया है और इसमें हम डाल देंगे एक tablespoon cocoa powder. Cocoa powder की बजाय आप यहाँ पर कॉफ़ी भी ले सकते हैं या चॉकलेट भी डाल सकते हैं। तो थोड़ा सा पानी डाल करके और इसका घोल तैयार कर लेंगे। घोल हमें बहुत ज़्यादा पतला नहीं रखना है, बस कोको पाउडर इसमें अच्छे से घुल जाना चाहिए। तो लीजिए घोल बनकर तैयार हो गया है। इसे हम एक भाग में डाल देंगे और फिर से मिला लेंगे। तो ये लीजिए चॉकलेट फ्लेवर वाला घोल बनकर तैयार हो गया है।
इसके बाद हमने यहाँ पर ये कांच का गिलास लिया है। तो इस ग्लास को भी हम ऑयल से ग्रीस कर लेंगे और इसके ऊपर हम गेहूं का आटा छिड़क देंगे। तो देखिए इस तरीके से हमने इस पर गेहूं का आटा चारों तरफ से छिड़क दिया है ताकि जब हम केक बनाएं तो इस पर चिपके नहीं। और इस ग्लास को केक टिन के बीचों बीच रख देंगे। अब दोनों ही घोल को एक साथ इस बर्तन में हमें डालना है। तो आप वीडियो में देख सकते हैं कि किस तरह से मैं घोल को इस बर्तन में डाल रही हूँ ताकि दोनों ही घोल एक साथ अच्छे से फैल जाएगा और ये दो भागों में डिवाइड हो जाएगा। तो अब हम इसे थोड़ा टेप कर देते हैं और कढ़ाई में इसे बेक होने के लिए रख देते हैं। तो इधर कढ़ाई भी अच्छे से गर्म हो चुकी है, लगभग आठ से दस मिनट हो गए हैं। तो धीरे से ये केक टिन इस कढ़ाई में रख देंगे। कढ़ाई काफ़ी गर्म है इसलिए बहुत ध्यान से रखना है। और इसे किसी ऐसे बर्तन से ढक देंगे जो थोड़ा उठा हुआ हो, क्योंकि हमने इसमें ग्लास लगाया हुआ है। तो लगभग 25 से 30 मिनट तक मीडियम लो फ्लेम पर इसे हम बेक होने देते हैं।
यदि आप इसे माइक्रोवेव में बेक करना चाहते हैं तो कन्वेक्शन मोड पर 180 डिग्री पर आप इसे 25 मिनट के लिए भी बेक कर सकते हैं। तो देखिए लगभग 30 मिनट होने वाले हैं और आप देख सकते हैं कि केक हमारा कितने अच्छे से फूल गया है और बहुत ही सुंदर लग रहा है, क्योंकि दो फ्लेवर वाला हमने इसे बनाया है। तो टूथपिक डाल करके इसे चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए टूथपिक भी बिल्कुल क्लीन निकली है, यानी कि बहुत अच्छे से ये बेक हो चुका है। तो बस अब हम गैस बंद कर देंगे और इसे निकाल कर थोड़ा ठंडा होने देते हैं।
लगभग पंद्रह मिनट में ये अच्छे से ठंडा हो गया है। तो चाकू से इसके किनारों को हम एक बार निकाल लेते हैं। चाकू लगाने पर ही आपको समझ में आ रहा होगा कि बहुत अच्छे से ठंडा हो गया है और बहुत ही अच्छे से ये बेक भी हुआ है। तो इसे पलट कर हम निकाल लेते हैं। आप देख सकते हैं कितना सुंदर हमारा ये केक लग रहा है। तो इसके ऊपर जो बटर पेपर हमने लगाया था ना, वो पहले हम निकाल लेते हैं और धीरे से केक को इस तरीके से प्लेट में रख देंगे और ये ग्लास जो हमने लगा रखा था वो निकाल लेंगे। आप देख सकते हैं कि ग्लास भी बिल्कुल क्लीन निकला है और बहुत ही सुंदर सा हमारा गेहूं के आटे का ये केक बनकर तैयार हुआ है। दिखने में जितना ये केक आपको सुंदर लग रहा है उतना ही सॉफ्ट, स्पंजी और जालीदार हमारा ये केक बना है। आप देख सकते हैं कितना स्पंजी है। तो आप भी जल्दी से गेहूं के आटे का ये दो फ्लेवर वाला केक बनाइए, ये सभी को पसंद आएगा। टेस्टी होने के साथ साथ ये हेल्दी भी है और घर पर रखे हुए सामानों से ही आप इसे आसानी से बना सकते हैं। तो आज टीचर्स डे भी है, तो सभी टीचर्स को मेरी तरफ से हैप्पी टीचर्स डे, क्योंकि मैं खुद भी एक टीचर हूँ। तो देखिए बहुत ही सॉफ्ट स्पंजी केक बनकर तैयार हुआ है। आशा करती हूँ कि आपको मेरी आज की ये बहुत ही इजी गेहूं के आटे की रेसिपी पसंद आई होगी। यदि रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ प्लीज़ आप इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिए। Thank you.